प्रश्न प्रश्न अट्ठाईस है, छत्तीसगढ़ के किस जिले में औसत वार्षिक वर्षा सबसे अधिक है? तो इसका सही आंसर है नारायणपुर, ऑप्शन सी। ओके, सबसे अधिक वर्षा नारायणपुर में होती है। क्वेश्चन उनतीस, मड़िया का उत्पादन सबसे अधिक किस जिले में होता है? तो देखिए मड़िया का उत्पादन एक सरसों टाइप का होता है, एक तो सरसों, ठीक है, मड़िया जो है उसका उत्पादन, लेकिन सबसे ज़्यादा पता नहीं है, मेरे को डाउट है इसमें, बस्तर संभाग में होता है इतना पता है, बस्तर के तरफ होता है, बट मेरे को इसका आंसर पता नहीं है, आप इसको देख सकते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर तीसरा तीस, पामेड़ अभ्यारण्य किस जिले में है? तो पामेड़ जो है बीजापुर जिले में पामेड़ अभ्यारण्य स्थित है। ओके, क्वेश्चन नंबर इकतीस, छत्तीसगढ़ में सोयाबीन का उत्पादन किस जिले में सबसे अधिक होता है? तो सोयाबीन का उत्पादन जो है कवर्धा कबीरधाम में सबसे ज़्यादा होता है, तो option B Kawardha. Question number बत्तीस है, 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम लिंग अनुपात वाला जिला, तो सबसे कम लिंग अनुपात वाला जिला कौन सा है? कोरिया है। ओके, तो ऑप्शन सी कोरिया सबसे कम है, उसके बाद आता है फिर कोरबा का। ओके, तो कोरिया इसको सही आंसर है ऑप्शन सी। कत्था संयंत्र किस जिले में स्थित है? तो आप सभी को पता है कत्था जो है आपके सरगुजा सरगुजा जिले में है, तो तैंतीस का D Surguja is the right answer. चौंतीस है, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति विशेष पिछड़ी जनजाति नहीं है? तो आप सभी को पता है विशेष पिछड़ी जनजाति कौन कौन सी है? अबुझमाड़, बैगा, बिरहोर, ठीक है, कमार और पहाड़ी कोरवा। तो ऑप्शन डी, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। ये जो है विशेष पिछड़ी जनजाति नहीं है, भतरा। ओके, तो Bhatra is the right answer. Question number पैंतीस, तातापानी किस जिले में स्थित है? तो तातापानी जो है छत्तीसगढ़ के बलरामपुर जिले में है। ओके, तो ऑप्शन इसका बलरामपुर बी सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, स्वास्थ्य योजनाओं को सुमिलित कीजिए। तो स्वास्थ्य योजना देख लीजिए, बच्चों के लिए कौन सा योजना है? तो चिरायु योजना है। स्त्रियों के लिए आयुष्मती योजना है, किशोर वय बालिकाओं के लिए सुचिता योजना है और आम जनता के लिए है स्वास्थ्य बीमा योजना। तो इस प्रकार क्वेश्चन नंबर छत्तीस का आंसर हो जाता है डी। ओके, तो डी है तीन चार एक दो। ओके, तो डी आपको सही लगाना है। हरिक नानी बेरा अभियान किससे संबंधित है? तो आपको बता दूं, हरिक नानी बेरा अभियान ऑप्शन बी कुपोषण और एनीमिया की स्थिति में सहायता के लिए जो बस्तर जिला में है आपको क्या दिया जाता है, गुड़ के साथ जो है पौष्टिक पदार्थ दिया जाता है, उसको बोलते हैं हरिक नानी बेरा अभियान। बस्तर में इसको चालू किया गया है कुपोषण और एनीमिया की स्थिति में सहायता के लिए। गुड़ और चना शायद दिया जाता है। ओके, क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना के विषय में क्या सही है? तो कौन सी चीज़ सही है? तो यह एक स्वास्थ्य बीमा योजना है, तो option D is the right answer, यह एक स्वास्थ्य बीमा योजना है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, कवच के विषय में क्या सही है? तो कवच एक ऐप है, यह छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा कोरोना के समय में लाया गया, बिल्कुल सही है। शासकीय परामर्श आदेश की जानकारी देता है, ये भी सही है। इसके ऐप के माध्यम से घूमने के लिए ई पास प्राप्त किया जाता है, ये भी सही है। और आवश्यक वस्तु के लिए घर पहुंच सेवा उपलब्ध कराता है, ये भी सही है। तो ऑप्शन डी उपरोक्त सभी इसका सही है। ओके, क्वेश्चन नंबर चालीस, सर्व शिक्षा अभियान के संबंध में क्या सही है? तो सर्व शिक्षा अभियान के संबंध में देख लीजिए, यह केंद्र प्रायोजित राजीव गांधी शिक्षा मिशन द्वारा संचालित है, बिल्कुल सही। छः से चौदह वर्ष के चौदह वर्ष के जो बच्चे हैं उनको शिक्षा उपलब्ध कराता है, बिल्कुल सही। शिक्षकों को प्रोत्साहित करने के लिए पुरस्कृत किया जाता है, ठीक। और चौथा है मध्याह्न भोजन योजना हेतु सामग्री उपलब्ध कराता है। तो मेरे को इसमें डाउट है, फिर भी मेरे को लग रहा है ऑप्शन सी या बी होगा। ओके, तो इसको आप देख लीजिए, ऑप्शन सी ऐसे लग रहा है। ओके, क्योंकि मध्याह्न भोजन जो है वो बाद में आया था ये प्रोग्राम, तो इसमें मेरे को डाउट है, फिर भी सी लग रहा है मेरे को। ओके, तो इसको आप एक बार देख लेंगे। किस वंश के शासक ने जगदलपुर का दलपत सागर बनवाया था? तो ये तो बिल्कुल काकती वंश के शासक थे, उसने दलपत सागर बनवाया था इकतालीस। ओके, काले ग्रेनाइट से निर्मित नंदी बैल किस स्थान पर पाए जाते हैं? ओके, तो काले ग्रेनाइट से निर्मित नंदी बैल जो है ये जो है बारसूर में पाए जाते हैं, तो ऑप्शन ए सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सी गुफा तीरथगढ़ जलप्रपात के निकट है? तो तीरथगढ़ जलप्रपात के निकट जो गुफा है वह है ऑप्शन सी कुटुमसर गुफा। ओके, चवालीस नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी कवि खांडेराव की कृति है? तो खांडेराव की कृति है आपका राधा विनोद, ऑप्शन डी। तो चवालीस का ऑप्शन डी है Radha Vinod. Okay, question number पैंतालीस है, छत्तीसगढ़ में किस दिन प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन का आयोजन किया जाता है? तो ये इसका आंसर है प्रतिवर्ष जो है छह फरवरी को बौद्ध सम्मेलन का आयोजन किया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन का। ठीक है, ये जो है आपका जो प्रज्ञागिरी पहाड़ी है राजनांदगांव के वहाँ या फिर सिरपुर में इसका महोत्सव का आयोजन होता है। ओके, प्रतिवर्ष छः फरवरी को। ओके, तो 6 फरवरी is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर 46, सबरी मंदिर कहाँ स्थित है? तो आप सभी को पता है सबरी मंदिर ऑप्शन बी शिवरी नारायण में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 47, निम्नलिखित में से कौन सी छत्तीसगढ़ की प्रमुख जनजाति है? तो आप सभी को पता है छत्तीसगढ़ की प्रमुख जनजाति ऑप्शन डी गोंड जनजाति है। क्वेश्चन नंबर 48, भैंसा दरहा झील में निम्नलिखित में से कौन सा जानवर पाया जाता है? तो भैंसा दरहा झील में आप सभी को पता है क्वेश्चन का आंसर बी है, मगरमच्छ पाया जाता है। ओके, तो 48 का बी। उनचासवां नंबर क्वेश्चन है कि विवाह का प्रकार जिसमें जाति के अंदर वैवाहिक संबंध बनाए जाते हैं उसे कहते हैं। तो जाति के अंदर जो बनाए जाते हैं उसे अंतः विवाह कहते हैं। Option C is the right answer. Okay, तो 49 का सी। 50 देखिए, कंपनी सरकार के खिलाफ परलकोट विद्रोह कब हुआ था? तो परलकोट विद्रोह 1825 में हुआ था। ओके, परलकोट विद्रोह कंपनी सरकार के खिलाफ। ठीक, तो ये इसका पूरा आंसर है। मैंने कोशिश किया है एकदम सही सही आंसर लेने का। हो सकता है एक आध दो क्वेश्चन में कहीं मिस्टेक हो सकता है, ठीक है। तो आप अपने सेट के अनुसार जो है इसको आंसर को एनालिसिस कर सकते हैं। ये जो मैंने बताया है ये आप सेट ए का सॉल्यूशन है, ठीक है, तो आप देख सकते हैं। तो यदि आपको कोई क्वेश्चन में डाउट हो या फिर आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन का आंसर मैंने गलत बताया है तो कमेंट सेक्शन में उसका उत्तर जरूर लिखिए, ठीक है। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही। Thank you very much, thanks for listening, धन्यवाद।